हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? SAM civil में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आपके लिए टेन ऐसे टॉपिक्स लेके आए हैं जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं civil engineers के लिए। ठीक है दोस्तों, interview में भी पूछे जाते हैं और साइट पे भी बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं ये, आपको ये हमेशा पता होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसे प्रेस करिए और बगल में बेल का आइकन आएगा उस पर भी ऑल नोटिफिकेशंस ओके कर लीजिए, जिससे कि ऐसे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, lapping is not allow for the bar having diameter more than thirty six, यानी कि thirty six M M, thirty six M M dia अगर किसी बार का है तो उसको हम लैप नहीं कर सकते, यानी कि जो लैप करते हैं हम समथिंग, ठीक है, तो ये लैप जो है वो हम नहीं कर सकते हैं। इसके साथ साथ में लैप, लैप लेंथ कितनी होती है, यानी कि एलडी कितना होता है, forty D to fifty D. ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन की। Minimum bar for circular column and is equal to six and square column is equal to four, यानी कि जब कभी भी हम सर्कुलर कॉलम बनाएंगे तो इसमें जो मिनिमम बार डालेंगे, ठीक है, वो कितने होने चाहिए, सिक्स नंबर ऑफ बार्स होने चाहिए, यानी कि हमने इसमें कितने बार्स डाले हैं वो सिक्स नंबर ऑफ बार्स होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब अगर स्क्वायर का देखते हैं तो स्क्वायर में हमें four number of bars required होते हैं मिनिमम I S code के अकॉर्डिंग। ठीक है दोस्तों, अब अगर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की, तो main bar for slab is not less than, यानी कि हम जब कभी भी स्लैब कास्टिंग करेंगे तो हमारा आठ एम एम से लेस देन, मतलब यानी कि कम कोई बार नहीं होना चाहिए स्लैब में। ठीक है दोस्तों, and not greater than one by eight, यानी कि स्लैब में मिनिमम तो हम आठ लगाएंगे बट ग्रेटर देन कितना लगाएंगे, तो one by eight into slab thickness. अगर स्लैब थिकनेस आपकी वन ट्वेंटी फाइव एम एम है जो कि मिनिमम स्टैंडर्ड स्लैब थिकनेस होती है, तो हम इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, कैलकुलेट करके जो आएगा वो हमें कर लेना। और मिनिमम थिकनेस ऑफ स्लैब कितनी होती है, वन ट्वेंटी फाइव। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं फोर्थ क्वेश्चन की। Water observe absorption of brick should not be less than more than fifteen percent, यानी कि जो ब्रिक का ऑब्जॉर्प्शन होता है वो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, वाटर तो ये क्योंकि हम क्वालिटी ऑफ ब्रिक टेस्टिंग जब करते हैं तो ये चीज़ वहाँ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Water pH value should not be less than six, यानी कि जिस पानी से हम क्यूरिंग करेंगे या फिर हम उसमें मान लीजिए कि डिप करते हैं टेस्ट के लिए तो उसका जो पीएच वैल्यू होता है वो सिक्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं, compressive strength of brick is 3.5 newton per M M square. Compressive strength होता क्या है? बेसिकली कंप्रेसिव स्ट्रेंथ क्या होता है कि किसी चीज़ को कंप्रेस करते हैं, यानी कि देखिए ब्रिक कहीं पे भी रखेंगे तो उस पर लोड आएगा, यानी कि वो नीचे से सपोर्ट है और ऊपर से लोड है तो वो कंप्रेस होगी, तो उसकी जो जितनी ज़्यादा कंप्रेस स्ट्रेंथ होगी वो उतनी ज़्यादा मजबूत होगी, तो इसलिए इसकी मिनिमम कितनी कंप्रेस स्ट्रेंथ होनी चाहिए, 3.5। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं सिक्स क्वेश्चन नंबर की, density of मटेरियल्स। तो एक मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था, पिछला वीडियो है, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, उसमें और सारे मटेरियल्स का है, तो शायद उसमें इन तीन मटेरियल्स का रह गया था, तो मैंने इसमें बता दिया है। ब्रिक का जो होता है डेंसिटी वो होता है 1600 से ले करके नाइन उन्नीस सौ बीस के जी पर मीटर क्यूब, और कंक्रीट ब्लॉक का होता है उन्नीस सौ बीस के जी पर metre cube, reinforcement reinforced concrete का होता है तेईस सौ दस एंड सत्ताईस सौ के जी पर मीटर क्यूब होता है। ठीक है दोस्तों, अब क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, तो curing time of RCC member for different types of cement, यानी कि देखिए ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट, मिनरल, तीन टाइप की सीमेंट होती है। हम मैक्सिमम यूज़ क्या करते हैं, ओपीसी, तो सुपर सल्फेट सीमेंट और minerals and admixture added cement. ठीक है, तो अगर सुपर सी सल्फर सल्फेट सीमेंट से हमने घर बनाया है या मान लीजिए कोई स्ट्रक्चर बनाया तो उसके लिए सेवन डेज़ होगा, और अगर हमने ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट से बनाया तो उसके लिए टेन डेज़, और अगर mineral and admixture added cement के लिए बनाया तो फोर्टीन डेज़ होगा। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, Deshuttering time of different RCC member. ठीक है दोस्तों, यानी कि हम जब कभी भी शटरिंग करते हैं अपने किसी भी मेंबर की, तो उसे शटरिंग कितने टाइम तक हमें रखना है, उस पर कितने टाइम तक शटरिंग लगी रहनी चाहिए, उसका ये टाइम है। तो आरसीसी मेंबर है और डिशटरिंग टाइम। ठीक है दोस्तों, तो पहला क्या है, कॉलम वॉल या वर्टिकल फ्रॉम वॉल्स। वॉल से मतलब ये है कि जैसे रिटेनिंग वॉल, ठीक है, वॉल से मतलब ब्रिक वॉल से नहीं है, ठीक है दोस्तों, कंक्रीट वॉल से है, यानी कि रिटेनिंग वॉल, ओके। और या फिर वर्टिकल कोई भी मेंबर, यानी कि एक वर्टिकल मेंबर जो होगा उसका हम 16 से 24 घंटे में डिशटरिंग कर सकते हैं, या यूँ कह लीजिए कि मिनिमम जो डिशटरिंग है वो हम 16 से 24 घंटे बाद ही करनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, वरना क्या है ये फिर आ, कोलैप्स कर जाएगा अगर हम पहले इसे डिसटरिंग कर देंगे। अगला है soffit, soffit form work to slab, ठीक है, उसके लिए जो होता है थ्री डेज़, ठीक है दोस्तों। और beam spanning up to five four point five metre, अगर अगर किसी बीम की लेंथ जो है वो फोर पॉइंट फाइव मीटर है अप टू वहाँ तक है तो उसे सेवन डेज़ में खोल सकते हैं, और अगर उससे ज़्यादा है तो उसे चौदह डेज़ में हम चौदह दिन के बाद या चौदह दिन के चौदह दिन पे खोल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। Arch spanning up to six metre, अगर मान लीजिए कोई हमने स्ट्रक्चर ऐसा बना रखा है, ठीक है, ये आर्च है ना हमारी, तो अगर इस ऐस कुछ ऐसा बना रखा है तो फिर आ, क्या है कि उसकी अगर लेंथ मतलब स्पैनिंग उसकी जो ये है, ये स्पैनिंग होती है ना आर्च की ये, तो अगर ये सिक्स है, सिक्स मीटर है तो उसे चौदह दिन बाद खोलेंगे या चौदह दिन पर खोलेंगे, ठीक है दोस्तों। और अगर इससे ज़्यादा है तो उसे इक्कीस दिन बाद हम डिसटरिंग करेंगे, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की हमारे, तो height, height of parapet wall minimum, यानी कि जैसे मान लीजिए कि हम घर बना रहे हैं, अगर एक फ्लोर का है तो उसके ऊपर हम पैरापिट यानी कि बाउंड्री बोलते हैं, रूफ बाउंड्री होती है वो, तो उसे पैरापिट बोलते हैं। या मान लीजिए कोई बिल्डिंग बना रहे हैं तो उसके टॉप फ्लोर पे हम आउटर पे, मान लीजिए ये हमारी रूफ है तो इसके हम आउटर पे ऐसे पूरा पैरापिट बनाते हैं तो उसकी मिनिमम हाइट कितनी होती है, वन मीटर, ठीक है दोस्तों। Okay, thickness of DPC, DPC basically होता क्या है, डीपीसी का फुल फॉर्म ही होता है डैम प्रूफिंग कोर्स, कोर्स, ठीक है दोस्तों। और ये कहाँ प्रोवाइड कराया जाता है, ये हमारा प्रोवाइड कराया जाता है प्लिंथ बीम के ऊपर, यानी कि टाई बीम, टाई बीम बोल सकते हो या प्लिंथ बीम बोल सकते हो, जहाँ से हमारा बेस स्ट्रक्चर ख़त्म होकर के सुपर स्ट्रक्चर वर्क करता है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, मैं मान लीजिए ये फाउंडेशन है हमारा पिलर का, मैंने एक वीडियो में पीछे बताया हुआ है, आप लोग वहाँ इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो ये हमारा प्लिंथ बीम हो गया। अब इसके ऊपर हम जो है वो डीपीसी प्रोवाइड कराते हैं, फिर स्ट्रक्चर स्टार्ट करते हैं, और ये डीपीसी लेवल ही हमारा फ्लोर फिनिश लेवल होता है, ठीक है दोस्तों। तो इसकी मिनिमम जो थिकनेस होती है वो वन एम एम एक डीपीसी एक, ठीक है, और टू पॉइंट या टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा minimum dia bar in column. तो जो कॉलम प्रोवाइड बनाते हैं हम लोग कॉलम, उसमें मिनिमम जो डाया डा, नंबर ऑफ बार्स डालते हैं तो वो डाया कितना होना चाहिए, ट्वेल्व एम एम, ठीक है दोस्तों। तो ये था आज का वीडियो और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर कोई क्वेरी या कोई कमेंट है तो आप लोग मेरे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। मैं ऐसे वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ और एवरी डे आपको अपडेट रहता है, ठीक है दोस्तों। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल के आइकन को भी दबा लीजिए।